बात करने वाले हैं Dialysis के बारे में। Dialysis की ज़रूरत क्यों पड़ती है, कौन से ऐसे व्यक्ति है जिसको Dialysis की ज़रूरत पड़ती है, कितना ज़रूरत पड़ती है, ये सब के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों जो Dialysis होता है वह उस व्यक्ति की ज़रूरत पड़ती है जिसकी किडनी पूरी तरह से ख़राब हो चुका हो, किडनी काम नहीं कर रहा है, उस कंडीशन में Dialysis की ज़रूरत पड़ती है। और Dialysis एक ऐसा आप बोल लीजिए इंस्ट्रूमेंट है या काम है, ऐसा प्रोसीजर है कि अगर किसी व्यक्ति को Dialysis की अगर ज़रूरत पड़ गई तो पूरी लाइफ टाइम उसको Dialysis पे ही रहना पड़ता है और रेगुलरली रहना पड़ता है। ये नहीं कि अगर आज एक बार कर लिए तो दो महीने चार महीने तक नहीं, रेगुलरली उसको Dialysis कराना ही पड़ता है। क्यों कोई ऐसे व्यक्ति जिसको सीकेडी हुआ है यानी क्रोनिक किडनी डिसीज अगर हुआ है तो इस कंडीशन में होता क्या है दोस्तों, जो हमारी किडनियाँ होती है दोनों किडनियाँ ठीक से काम नहीं करती है, दोनों किडनियाँ पूरी तरह से ख़राब हो जाती है। क्योंकि किडनी का काम होता है हमारे ब्लड को रेगुलर फिल्टर करना। जब किडनी ख़राब हो जाएगी तो फिल्टर कर नहीं पाएगा ब्लड को, और ब्लड का हम अंदर जो हमारा वेस्ट मटेरियल है, वेस्ट पदार्थ है, जो कि किडनी फिल्टर करके यूरिन थ्रू बाहर निकालती है, वो निकाल नहीं पाता, जिससे हमें और भी सारे दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। अब ये वेस्ट पदार्थ होता क्या है दोस्तों, वेस्ट पदार्थ में होता है यूरिया, क्रेटिनिन, इलेक्ट्रोलाइट्स। ये सारे जो होते हैं वेस्ट पदार्थ होते हैं जिसको हमारे शरीर के अंदर से बाहर निकालना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, जो कि किडनी का काम होता है। और जब किडनी फिल्टर करेगा नहीं तो ऐसे कंडीशन में पेशेंट को Dialysis की ज़रूरत पड़ती है, जो कि एक मशीन होता है, उस मशीन के द्वारा Dialysis किया जाता है। Dialysis का मतलब ये होता है कि जब हमारी किडनी काम नहीं करती है तो उसको मशीन के द्वारा हमारे ब्लड को फिल्टर करना, और मशीन के द्वारा फिल्टर करके हमारे ब्लड से जो भी बेस्ट मटेरियल होते हैं उसको बाहर निकाल के फेंक दिया जाता है और ब्लड को फिल्टर करके फिर से हमारे बॉडी के अंदर डाल दिया जाता है, जिससे कि हमारा शरीर आ, कुछ दिन तो काम करता है, कुछ दिनों तक हम ठीक रहते हैं, फिर से उसकी ज़रूरत पड़ती है Dialysis की। इसलिए मैं बोला था कि Dialysis जो होता है वो रेगुलरली काम करना पड़ता है, हमेशा की ज़रूरत पड़ती है। यहाँ तक कि अगर किसी पेशेंट को अगर ज़्यादा किडनी ख़राब है, क्रिएटिनिन लेवल काफ़ी ज़्यादा हाई रहता है, तो समझो किडनी ख़राब है तो उसको हफ्ते में दो से तीन बार Dialysis की ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है और कराना ही पड़ता है। ये जो procedure होता है दोस्तों, ये नेफ्रोलॉजिस्ट जो डॉक्टर होते हैं वह करते हैं। इसके लिए पेशेंट के शरीर में पहले से ही ए बी फिस्टुला या ए बी ग्राफ्ट बनाया जाता है, जिसके ज़रिए दो आ, पाइप होते हैं जो कि शरीर के अंदर लगाया जाता है, नस में, एक वेंस में और एक आर्टिकल में लगाया जाता है और फिर मशीन से कनेक्ट किया जाता है, जिससे कि एक पाइप से ब्लड शरीर के अंदर बाहर, शरीर से बाहर आता है, मशीन में जाता है, वहाँ से फिल्टर होता है और फिल्टर होने के बाद फिर दूसरे पाइप के द्वारा हमारे शरीर के अंदर रिपीट ब्लड वो आता रहता है।
चूँकि ये जो प्रोसीजर है काफ़ी धीरे धीरे होती है, इसलिए इसलिए चार से लेकर छः घंटे तक का ये प्रोसीजर होता है और आराम आराम से प्रोसीजर चलता रहता है। काफ़ी सारे लोगों को ये क्वेश्चन आता है कि इतना लंबा प्रोसीजर है तो क्या इसमें पेशेंट सो सकता है क्या? तो बिल्कुल सो सकता है, आराम से आप लेट सकते हो, सो सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इस प्रोसीजर को आप घर पे भी कर सकते हो अगर आपके पास उतना इंस्ट्रूमेंट है, उतना ये है। काफ़ी सारे लोगों का ये भी क्वेश्चन आता है क्या अगर हम Dialysis कराते हैं तो हमें और भी कोई इसका साइड इफेक्ट पड़ता है? तो दोस्तों नेचुरली तरीके से अगर जब हमारा ब्लड फिल्टर होता है तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन उसको हम आर्टिफिशियल तरीके से मशीन के द्वारा हम उसको फिल्टर करते हैं तो इनकेस आने वाले टाइम में कुछ आ, उसके साइड इफेक्ट होते हैं, जैसे इन्फेक्शन वगैरह होने का खतरा बन सकता है या और भी कुछ बीमारी होती है जो होने के चांसेस बने रहते हैं Dialysis के द्वारा। क्वेश्चन इसमें और भी आता है कि अगर किसी व्यक्ति की किडनी अगर ख़राब हो गया है, वह Dialysis के ऊपर डिपेंड है, तो कितने दिनों तक जीवित रह सकता है? तो दोस्तों ये आपके हेल्थ कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है, आपके मेडिसिन के ऊपर डिपेंड करता है और आपकी किडनी कितने परसेंट तक ख़राब हुआ है ये उस पर भी डिपेंड करता है। लेकिन हाँ, ज़्यादा से ज़्यादा आप 20 से 30 साल तक भी मरीज इससे जी सकते हैं, कम से कम 5 से 10 साल तक भी मरीज जी सकते हैं Dialysis के माध्यम की वजह से। आपका एज क्या है, आप किस ग्रुप से हो, ये सारा भी मायने रखता है। तो Dialysis ऐसे व्यक्तियों को किया जाता है। तो उम्मीद करता हूँ ये व्यक्ति, ये वीडियो आपको पसंद आया हो। कुछ डाउट है तो नीचे comment करो, मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लेना।